हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel shitesh commerce tutorial में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, ये आपका इंट्रोडक्शन टू दीनदयाल का Part-4 है, जिसमें 50 MCQs क्वेश्चन बताऊंगा और आपका 200 के MCQs क्वेश्चन का टारगेट पूरा हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 152 है आपका, दीनदयाल की सादगी की तुलना किससे की जाती थी? तो आपका जो ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है बी, ईश्वर चंद्र विद्यासागर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 153 है, किसका विचार था कि राष्ट्रीय अभिमान के बिना स्वतंत्रता का कोई अर्थ नहीं है? तो दीनदयाल जी का ए वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 154, किसकी कथनी और करनी एक जैसी थी? तो दीनदयाल जी की। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 155 है, उन्होंने संघ कार्य का व्रत उन दिनों लिया जब संघ का मार्ग बहुत कठिन था और कष्टों से भरा था। किसने किसके लिए कहा? तो ए वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, भाऊराव देवरस ने दीनदयाल के लिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 156 है, जनसंघ के महामंत्री बनकर अपने गतिविधियों से किस वर्ष पूरे देश को अपना बना लिया? तो 1952 में, बी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका उन्नीस सौ एक सौ सत्तावन है, उत्तर प्रदेश के प्रांत प्रचारक का दायित्व दीनदयाल को किस वर्ष सौंपा गया? तो सन 1955 में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ अंठावन है, दीनदयाल जी संघ के कार्यों में प्रत्यक्ष रूप से सक्रिय रहे। तो ए वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, सन 1937 से 1951 तक। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 159 है, एक रात तक लिखने के बाद उपाध्याय जी ने किस पुस्तक को लिख डाला? तो सम्राट चंद्रगुप्त, ए वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 160 है, सम्राट चंद्रगुप्त दीनदयाल द्वारा रचित पुस्तक के पात्र कौन से हैं? तो डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, ए और बी, चंद्रगुप्त चाणक्य। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 161 है, उपाध्याय जी ने दूसरा उपन्यास शंकराचार्य किसके नाम से रचना की? तो सद जगत गुरु शंकराचार्य, ठीक है, डी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 162 है, दीनदयाल उपाध्याय की साहित्यिक रचनाएं कौन सी है? तो सी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, ए और बी दोनों, सम्राट चंद्रगुप्त और जगत गुरु शंकराचार्य। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 163 है, सम्राट चंद्रगुप्त किस वर्ष प्रकाशित हुआ? तो सन 1946 में, यानी बी वाला ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ चौसठ है, सम्राट चंद्रगुप्त और जगतगुरु शंकराचार्य ने दीनदयाल उपाध्याय को बना दिया। बी प्रसिद्ध साहित्यकार, बी वाला ऑप्शन सही है, सही प्रसिद्ध साहित्यकार। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस सौ पैंसठ, जगत गुरु शंकराचार्य किस वर्ष प्रकाशित हुई? तो सन उन्नीस सौ सैंतालीस में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ छियासठ है, दीनदयाल के प्रणेता से मासिक पत्रिका राष्ट्र धर्म किस वर्ष प्रकाशित हुआ? तो सी वाला ऑप्शन सही फ्रेंड्स, उन्नीस सौ पैंतालीस में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ सड़सठ, उपाध्याय जी की दैनिक पत्रिका थी, तो स्वदेश, सी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़सठ, दीनदयाल जी की साप्ताहिक पत्रिका पांचजन्य किस वर्ष प्रकाशित हुआ? तो सन उन्नीस सौ पैंतालीस में, बी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनहत्तर, आवश्यकता अनुसार उपाध्याय जी एक सफल प्रकाशन के लिए बन जाते थे, तो सी वाला ऑप्शन सही होगा आपका, ए और बी दोनों, यानी कंपोजिटर और मशीन मैन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ सत्तर है, पत्रों के माध्यम से उपाध्याय जी अपने विचारों का प्रचार और प्रसार करते थे। डी वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, उपरोक्त सभी, राजनीतिक विचार, सामाजिक विचार और सांस्कृतिक विचार। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ इकहत्तर है, जनता का विद्रोह तथा उनको आदर्श शासक न मानकर हीनता की श्रेणी में गिनने के प्रयत्नों से हमारी मौलिक जनतंत्रीय भावना की पुष्टि होती है, किसका विचार है? तो दीनदयाल उपाध्याय जी का ए वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ बहत्तर है, दीनदयाल उपाध्याय जी लोकतंत्र का किस अवधारणा से सहमत थे? तो बी वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, तात्विक अवधारणा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ तिहत्तर, दीनदयाल जी पूंजीवाद और सर्वसत्तावादी राज्यवाद की प्रतिक्रिया उत्पन्न करने वाले लोकतंत्र का करना चाहते थे, तो बी वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, भारतीकरण। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ चौहत्तर, दीनदयाल जी की दृष्टि विश्व घटनाक्रम पर भी सकारात्मक थी जितनी, तो बी वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, राष्ट्र के प्रति। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ पचहत्तर है, विश्व में युद्ध और तबाही का दृश्य किसके दर्शन का प्रतिफल मानते थे? ठीक है, तो आपका जो ऑप्शन है फ्रेंड्स वह है सी, डार्विन के दर्शन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ छिहत्तर है आपका, दीनदयाल के विचार से जंगली कानून है, तो ए वाला ऑप्शन सही है, कमजोर पर राज करना।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 177 है, दीनदयाल जी के अनुसार मानव के संपूर्ण विकास के लिए बाधक रहा है। तो ए वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, डार्विन का दर्शन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 178, दीनदयाल ने वही कार्य किया जिसे वे मानववाद के माध्यम से व्यक्त करते थे। तो सी वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, एकात्म। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ उन्यासी है, उपाध्याय जी का विचार है कि पश्चिम का दर्शन मूलतः व्यक्तिवादी होने के कारण चारों ओर घूमता है। तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा बी, मैं के। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 180 है, पश्चिम में समाज प्रकृति और सृष्टि मेरे लिए है, यहां पर के किसकी पराधीनता है? यहां पर किसकी पराधीनता है? तो यहां पर जो सही होगा फ्रेंड्स वो होगा बी, मैं की। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 181, दीनदयाल जी कहते हैं कि हमारी संस्कृति पूरी सृष्टि को ही पूरक मानती है, तो एक दूसरे का, बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 182 है, उपाध्याय जी के विचार से पूंजीवाद और समाजवाद पैदा हुआ है, तो ए वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, यहां अहंकार से। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 183, समाज और संस्कृति का आधार सहयोग बनाकर ही पाया जा सकता है, तो यहां पर जो सही होगा फ्रेंड्स वो है ए, नर से नारायण। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 184, मानव जीवन में सामंजस्य करके जीवन की समग्र संपन्नता एवं भव्यता को मार्ग दिखाने वाला दर्शन है, तो बी वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, एकात्म मानववाद। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 185 है, ग्वालियर में आयोजित जनसंघ के अखिल भारतीय अधिवेशन किस वर्ष हुई थी? तो सन उन्नीस सौ चौसठ में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 186 है आपका, कह रहा कि एकात्म मानववाद एक ऐसा मॉडल है जो विश्व में अनेकानेक आर्थिक मॉडलों में इस वर्ष में सबसे अच्छा है कि इसमें संपूर्ण मानवता को समाहित कर लिया है। पूरी मानव जाति को एक रूप में देखते हुए मानव के चहुमुखी विकास को लयबद्ध किया है, किसने कहा है? तो श्री अटल बिहारी वाजपेयी ने, डी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 187, दीनदयाल जी ने किस वाद से पूरे विश्व को एक सूत्र में बांधने की कोशिश की है? तो सी वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, एकात्मवाद। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 188, गांधी जी के सर्वोदय को दीनदयाल जी ने नाम देकर उसका प्रतिपादन किया है, तो अंत्योदय का बी वाला ऑप्शन सही है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ नवासी, अंत्योदय के रूप में रूपेम जिसमें समाज के अंतिम व्यक्ति तक दीनदयाल ने विकास किया, तो वो है आर्थिक विकास, बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ नब्बे, अंत्योदय का अभिप्राय है, तो ए वाला ऑप्शन सही है यहां पर, आर्थिक विकास के लिए प्रयास। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यानवे, अर्थशास्त्री के रूप में उपाध्याय जी ने माना है हर व्यक्ति को काम मिले, तो डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, उपयुक्त सभी, उसकी योग्यता, उसकी रुचि, उसकी क्षमता के आधार पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ बानवे है, दीनदयाल उपाध्याय ने किस उद्योग की बढ़ावा दिया है? तो यहां पर बी वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, कुटीर उद्योग, ये पिछले बार पूछा भी गया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ तिरानवे, उपाध्याय जी ने अर्थव्यवस्था को आधार बनाया है, तो ए है आपका बड़े उद्योग, बी है लघु उद्योग, सी है कुटीर उद्योग और डी है मशीन उद्योग। तो यहाँ पर सी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, कुटीर, कुटीर उद्योग। क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ चौरानवे है, कुटीर उद्योग के माध्यम से अर्थव्यवस्था का आधार बनाया जाए तो देश की आर्थिक प्रगति संभव है, किसके विचार हैं? तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के, आपका ए वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ पंचानवे, दीनदयाल उपाध्याय ने अर्थनीति के लिए किसका सुझाव दिया है? तो बी वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, भारतीकरण। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ छियानवे, श्री श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने प्राथमिक सदस्यता से क्यों त्याग पत्र दिया? तो ए वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, जवाहरलाल नेहरू के समझौते के विरुद्ध। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ संतानवे है, किस सन में पंजाब और दिल्ली में जनसंघ शाखा का गठन किया गया? तो 21 सितंबर उन्नीस सौ इक्यावन को, ए वाला ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ अंठानवे, जनसंघ शिक्षा को किसने गठन किया? तो उपयुक्त सभी, श्री भाई महावीर, वसंतराव ओके ओक और बलराज मधोक, आपका डी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ निन्यानवे है, कानपुर में दीनदयाल जी किसके भाषण में प्रभावित हुए? तो वीर नायक, वीर विनायक दामोदर सावरकर, सी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन आज का, कह रहा है कि दीनदयाल की कार्यकुशलता और दूरदृष्टि के कारण दिल्ली अखिल भारतीय जनसंघ के अधिवेशन में किस वर्ष बुलाया गया? तो बी वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, 21 सितंबर उन्नीस सौ इक्यावन। और फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होता है और आपका पेपर अच्छा जाए, बेस्ट ऑफ लक। और फ्रेंड्स आपको बता दें कि इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, ये 200 क्वेश्चन का जो मैंने बताया ना, इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन आएगा ही नहीं, ठीक है।